बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, असलाम अलेकुम, आज मैं आपको बनाना बताऊंगी गाजर की खीर और वो भी ओलपर मिल्क से कोई भी मीठा बनानी के लिए ओलपर मिल्क जबरदस्त है, तो आज मैं इसे बनाऊंगी गाजर की खीर तो एक किलो गाजरे मैंने ले लिए इनको दो कर अच्छी तरह साफ कर लिया है और फिर इनको मैंने कदुकश कर लिया है ये एक किलो गाजरे हैं दो मुठी चावल या आदा कप के करीब चावल लेकर मैंने दो से तीन गेंटे के लिए बगो कर रख दिये थे और ये इतने नरम पड़ गए थे कि इनको मैंने हाथ से चूरा कर लिया अब ये चूरा किये हुए चावल भी इसमें डाल देंगे और चार गिलास के करीब हम इसमें पानी डालेंगे या फिर इतना पानी डालेंगे कि चावल अच्छी तरह इसमें सोफ्ट हो जाएं एक टी स्पून इसमें नमक भी डालेंगे और इसको चूले पर चड़ा देंगे और मीडिय मांच पर इसको पकने देंगे और इसको इतना पकाएंगे कि पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए अब इसका पानी बिल्कुल हुश्क हो गया है और जो चावल में कसर है गी है वो दूद डालने के बाद पकने में पूरी हो जाएगी तो अब मैं इसमें और पर मिल्क का एक लीटर वाला पैक डालूंगी आप फ्रेश मिल्क भी डाल सकते हैं अगर आप फ्रेश मिल्क डालेंगे तो वो आपको दो लीटर डालना पड़ेगा तो आप इसको दीरे दीरे चलाते हुए पकाते रहेंगे मीडियम आज पर इसको पकाते रहेंगे ताकि ये नीचे ना लगे इसको इलाते रहेंगे और इसके उबलने का वेट करेंगे जब इसमें बॉाइल आ जाएगा तो उसके बाद हम इसमें 8-9 दाने इलाइची के और 300 ग्राम चीनी डालेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के मताबिक कम या ज्यादा डाल सकते हैं जब तक खीर बॉाइल होती तब तक हम नारियल और किशमिश साफ कर लेते हैं नारियल को काट लेते हैं और अखरोट भी साफ कर लेते हैं इनको नकाल लेते हैं खीर बॉाइल होने लगी थी लेकिन मैं चीनी डालना दिखाना बूल गई तो मैंने चीनी डाल दी है खीर के उबलने के बाद और इसमें नारियल और किश्मिश भी डाल दी है अखरोट मैंने अभी नहीं डाले क्यूंकि अखरोट बीच में डालेंगे तो वो कलर ब्राउन कर लेते हैं तो आखरोट हमेशा गार्णिशिंग के लिए इस्तामाल करें तो इसको मजीद थोड़ा सा गाड़ा उने तक पकने देंगे खेर बन का रेड़ी है, बहुत ही कम वक्त में खेर त्यार हो गई है और बहुत ही जबदस्त खेर बनी है अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे वीडियो लाइक करें शेर करें, कॉमेट्स करें और काइंडली मेरा चैनल सबस्क्राइब करें